नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। इन दिनों टेक्नोलॉजी बहुत आगे बढ़ गई है और हर दिन कितनी अलग-अलग तरह की मशीन्स आ गई है, ये देखकर हैरानी होती है। इनफैक्ट मशीनों के लिए जो एग्जीबिशन लगती है वहाँ पर भी देश विदेश से लोग पहुँचते हैं। इसी बीच स्विट्जरलैंड में एक ऐसी मशीन बनी है जो ना सिर्फ चर्चा का विषय है, बल्कि लोग ये जानकर हैरान हैं कि इस तरह की मशीन को स्विट्जरलैंड की गवर्नमेंट ने अप्रूवल क्यों दे दी, क्योंकि इस तरह की मशीन्स तो मौत को बढ़ावा देती है। इस मशीन का नाम ही मौत की मशीन है, यानी कि डेथ मशीन। जी हाँ, स्विट्जरलैंड में ही इस मशीन को इजाद किया गया है। दिखने में बेहद छोटी है ये मशीन, लेकिन पूरे के पूरे एक इंसान को खत्म कर देती है। ना सिर्फ स्विट्जरलैंड की सरकार ने इस मशीन को अप्रूवल दिया, बल्कि इस मशीन ने काम करना भी शुरू कर दिया है। अब तक 1300 लोगों को मौत के घाट उतारा है इस मशीन ने। सार्को नाम की ये मशीन है जो बिना दर्द के आपको मौत के घाट उतारती है। सबसे बड़ी बात, जहां लोग हैरत में हैं और कई लोग इसको क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं कि इस तरह की मशीन्स जो है सुसाइड को बढ़ावा देती है, वहीं स्विट्जरलैंड ने इस मशीन के बाद इसी तरह की दो और मशीन्स पर काम करना शुरू कर दिया है। इस मशीन को लेकर स्विट्जरलैंड की इतनी बदनामी हो रही है कि जिस डॉक्टर ने, जिसका नाम है डॉक्टर फिलिप नश्के, उस डॉक्टर को भी अब डेथ डॉक्टर बुलाया जा रहा है। सबसे बड़ी बात, जहां एक तरफ इल्जाम लगाया जा रहा है कि ये मशीन सुसाइड करने वालों को प्रोवोक करेगी, वहीं स्विट्जरलैंड का कहना है कि ये मशीन एक अलग सोच से बनाई गई है। ये मशीन उन लोगों के लिए है जो जिंदगी से परेशान हो रहे हैं किसी बीमारी के कारण। बीमारी के कारण उनका पूरा शरीर सड़ चुका है, वो बेड रिडन है, उनका कोई भी ऑर्गन काम नहीं कर रहा है, सिर्फ सांसें चल रही है और वो मौत पाना चाहते हैं। यानी कि कह सकते हैं कि इच्छा मृत्यु वाले लोगों के लिए इस मशीन को डिज़ाइन किया गया है। हम देखते हैं कि कई बार लोगों को ऐसी बीमारियां हो जाती है जिससे ना वो चल फिर सकते हैं, ना बोल सकते हैं, खाना भी किसी और को खिलाना पड़ता है और बड़े परेशानी में रहते हैं, मौत आने का इंतज़ार करते हैं। ऐसे में इस मशीन के ज़रिए मौत आने का इंतज़ार नहीं करना होगा, बस उस पर्सन को डिसीजन लेना होगा कि बस अब मुझसे कुछ नहीं हो रहा है, मैं मरना चाहता हूँ, तो उन्हें इस मशीन के ज़रिए मार दिया जाएगा। हालांकि हमारे देश में तो ये चीज़ बिल्कुल अलाउड ही नहीं है, सुसाइड तो क्राइम है ही, लेकिन इच्छा मृत्यु भी अलाउड नहीं है। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल की अपडेट्स को हिंदी में जानने के लिए Subscribe करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।